पंजाब एवं हर्याना उच्च न्यायाले के न्यायादीश और हर्याना राज्य विदिक सेवा प्रादिकरन के कार्यकारी अध्यक्ष जस्टिस ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह ने शनिवार को न्याय सब के लिए उद्देश्य की सार्थक्ता के साथ रेवारी जिला मुख्या में शामिल हुए जस्टिस ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह वर जस्टिस मनोज बजाज का रेवारी पहुंचने पर जिला एवं सत्र न्यायदीश विमल कुमार, डीसी अशोक कुमार गर्ग्व बार असोसेशन रेवारी के प्रधान शम्शेर सिंध यादव ने स्वागत किया ADR सेंटर के लोकारपन अफसर पर आयोजित कार्यक्रम में जस्टिस ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह वर जस्टिस मनोज बजाज ने हर्याना राज्य विदिक सेवाएं प्रादिकरन के विशेश अभ्यान गरिमा के साथ व्रिगावस्था एजंग विद दिग्निटी का मोचन किया हर्याना विदिक सेवाएं प्रादिकरन के सचव एवं पंचकुला के जिला एवं सत्र न्यायदीश सुभाश महलाव जिला विदिक सेवाएं प्रादिकरन की सचव वर्षा जैन ने इन कार्यक्रमों के बारे में जानकारी दी ADR Center के लोकारपन समारोह को संबोधित करते हुए हालसा के कार्यकारी अध्यक्ष ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह ने कहा कि इस केंद्र के माध्यम से जन्मानस को अपने मामलों का निप्तारा करने का एक सार्थक विकल्प मिलेगा हर्याना में जिला स्तर पर यह 14 विकल्पी विवाद समाधान केंद्र का भावन है अलग विकल्पिक विवाद समाधान केंद्र के मामले में हर्याना देश का अग्रणी राज्य है उन्होंने कार्यक्रम में उपस्थित अधिवक्ताओं से सहयोग की अपील करते हुए कहा कि हम सब मिलकर जन्मानस को त्वरित, सस्तावसुलब न्याय दिलवाए आज समाज में छोटी छोटी बातों पर विवाद बढ़ रहे हैं, जिससे न्यायाले में भी कार्य का दबाव बढ़ता जा रहा है वेकल्पिक विवाद समाधान केंद्र के माध्यम से लोगों को कानूनी सहायता के साथ साथ विवादों को आपसी समझोती के आधार पर निप्ताने का सशक्त माध्यम है उन्होंने हर्याना राज्य विदिक सिवाए प्रादिकरन की ओर से आरम किये गई गरिमा के साथ व्रिगावस्था ए जंग विद डिगनिटी अभियान की प्रशनसा करते हुए कहा कि देश के भविश्य का निर्मान करने वाले वरिष्थ नागरिकों की सम्मान में यही एक सर रहनिय पहल है उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा वरिष्थ नागरिकों के लिए भी अनेक योजनाय चलाई जा रही है उन योजनाओं का वरिष्थ नागरिकों को भरपूर लाब उठाना चाहिए हम सभी की जिम्मेदारी है कि हम वरिष्थ नागरिकों को पूरा मान सम्मान दें और सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का पूरा लाब बुर्जगों तक पहुँच सके। उच्छ न्यायाले में सेशन डिविजन रिवारी के प्रशासनिक जग जस्टिस मनोज बजाज ने कहा कि ADR सेंटर के माध्यम से प्रदान की जाने वाली सेवाओं से परिवादियों को सुलब सस्ता वत्वरित न्याय मिलेगा जिससे उनके धन्व समय दोनों की बचचत होगी। उन्होंने कहा कि पारिवारिक विवाद के कारन लोग लंबित लडाई कोर्ट में लिने के उप्रान समझोता करते हैं. ADR सेंटर ऐसे लोगों के लिए कारग साबित होता है। उन्होंने कहा कि विदिक सेवाओं के प्रचार प्रसार के कारण अब लोक अदालतों वई-डि-ार सेंटर के प्रति लोगों का रुजान निरंतर बगता जा रहा है जिसके माध्यम से प्रति वर्ष प्रदेश की लाखों लंबित केसों का निप्तान किया जा रहा है। जिला एवं सत्र न्यायाधी श्विमल कुमार ने मुख्य अतिथी कारेकारी अध्यक्ष ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह और प्रशासनिक जज मनोज बजाज का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि रिवाडी में ADR भवन का तोहफा दिया है। जिला में लोग अदालतों के माध्यम से 92.7% केसों का निप्तान किया गया है और अब ADR सेंटर के माध्यम से विवादों को निप्ताया जा सकेगा। ADR सेंटर के लोकारपन कार्यक्रम का जस्टिस ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह व जस्टिस मनोज बजाज ने दीप प्रज्वलित कर शुभारम किया। इससे पहले उन्होंने नवनिमत ADR सेंटर का अवलोकन किया। लोकारपन समारोह में स्कूली विद्या थे वो हर्याना कला परिशक की टीन ने सास्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुती दी। जिलाबार असोसियेशन के पदाधिकारियों ने जस्टिस ओगस्टाइन जॉर्ज मसीह व जस्टिस मनूज बजाज को स्मृती चिन्ह भी भीट किये। कार्यक्रम के उपरांट ADR सेंटर परिसर में पौधरोपन कर पर्यावरन संरक्षन का संदेश भी दिया गया। इस अफसर पर अतिरेक्ट सत्र न्यायाधीश राजकुमार जैन, सुशील कुमार गर, सर्ताज बस्वाना, अर्चना यादव, सुनील कुमार दीवान, फैमिली कोर्ट के जज हर्बीर सिंग दहिया, सिविल जज पियुष शर्मा, सीचेम विनीट सपा, जैमाइसी रूपा एस पी पूनम दलालवा बार असोसियेशन के सदस्या अधेवक्ताव सहित अन्य गन्मान्य व्यक्ती भी उपस्थित रहे लेएजिट लेडसी उपसे ऑथ हरी currently सिर्य मुमल कुमर से मीशिकरий कर्भाडी खिर्क शेशिट विसल के डिवाड़ होसे किर्वाडी जने को सिर्थ इवाड़ शेचे में वीर कर्णेयस, ले पूनेSIट हो पिएर्दीश अये ठीटिशे अवाड़ी रवाड़ाटी members of the BAHR, ladies and gentlemen. This week, we celebrated 75th Independence Day, followed by Jan Mastemi. And on these occasions, being a festive week, I extend my heartiest greetings to you all. इन स्कत्ध किवे बिंए लिए बाज्ट इन दुझ इसफ़ू। वे अगज़ अ केस लिए स्वी खाहत्र है वी मियाँ मैं अज्ट ए झाल फॉब्सरा है इन फिस प्रीज वी अज्य टी अभावत कि लिए बड़न इस प्रहूं है is immense and is notable perhaps something is extraordinary in the soil of this city that it encourages everyone to serve the nation even post-independence you are continuously contributing in protecting this nation it is remarkable today district Rewadi has got alternative dispute resolution center and this platform would provide an opportunity to the litigants to explore the possibility of amicable settlement this process and procedure is actually really very effective if it succeeds and the parties arrive at a settlement it binds them leaving no scope for further litigation by way of appeal etc. whereas the routine adjudication process in the current situation is well known to be time consuming but there are various reasons for it in the past few years major changes have been witnessed by the society this includes increase in filing of court cases I have experienced I have experienced that in the last few years for example the matrimonial dispute or family disputes they have increased a lot it is frequently seen that the marriages do not work and very soon the couples are roaming in the corridors of the courts apart from it even youngsters who have not even completed their studies run away and started believing in those living relationships they have also filed they started filing number of cases every day this was previously not so even citizens used to give second thought to approach the court it was always a last resort this increases the burden on the courts and the casualty is those cases which require adjudication that is delayed I would call it a reckless filing in many cases the litigants carry on with their tooth and nail fight against their opponent and after a long battle they end into a compromise but by that time lot of time is wasted this ADR center comes as an alternative for those who actually want to litigate they must make an attempt to first settle the dispute filing of court cases can't be arrested or curtailed nor it can be because they have a right they should they have to come to court they have to but they should think twice before approaching the court even this last two years we all battled through this pandemic it has added to dependency and every judge as on today in India irrespective of the placement be at entry level or be at the top level is overburdened perhaps we are trained to carry this load the alternative mechanism that is ADR center can be effectively used mediation and conciliation is not something which has been introduced recently in modern times this is an ancient practice in place and to recall the oldest mediation attempt was Lord Krishna when he attempted to solve the dispute between Kauravas and Pandavas it is my personal belief that if there is a dispute solution also lies but the parties must participate in this process with an open mind with an open mind and a powerful introduction and a powerful pressure is going to be that what you say is a small hand and the mic is also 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 the mic is also and the mic and the mic is also let me start now अजर्ण जिटिष ए्गूर्व प्रेंच्छ सीब्धार नियुंग के अधिफ्यूर में वर्यूर्ट अगुर्ण ऑटर्वेश्टर। कुमार कर्क, विमिल कुमार जी, इस्टिक इसेश्ट ज़ुड, प्रेजिट अप्र बार रवाडी, मिस्ट शंशेर सिंग्यादव, मादम पूनम दलाव, एस्टि, रवाडी, मिस्ट सुधर्शन पवार, CMO, रवाडी, मिस्टर, मनोच कुमार, प्रेजिट कोसली बार, प्रेजिट नितिन कोशल, प्रेजिट बावाल, प्रेजिट बार, Mr. Jag Bahadur Gupta, Chairman, यग भूशन Gupta, sorry, Chairman PLSA, and Mr. S. K. Khanduja, President, Consumer Commission, रवाडी, apart from Mr. Aditya Deshwal, the Executive Engineer, PWD, रवाडी, Judicial Officers, Media Persons, Panel Advocates, Paralegal Service Volunteers, Law Students, NGOs, and all others are present. I know, the reason why we are all here together has already been explained and elaborated by Justice Pajaj, so I need not restart from where he had initially introduced the whole theme and the purpose why we had come here. The purpose why we have actually proceeded to have this ADR Center was conceptualized and was intended by giving an option to the people to avail of a remedy which earlier was although available in our society always, but to give it a legal shape, a procedure and process. What has been happening always was earlier, as was depicted even in the skit also which was played, the matters were settled at the level of the panchayat itself and everyone followed that. But with the loosening up of the system of the families which we had, the nuclear families coming in, these are certain practical difficulties which have now crept in in the society and with the change in society we also have to change accordingly. The adaptation has to be there, the changes have to come in, we have to move forward, can't continue with the whole systems, have to really work on it to find a way of putting the things in a better perspective. And it is with that intent that the alternative dispute options have been given to the people. I know the bar has a great contribution to be made in this. Unfortunately, it has not yet been that successful as it should be and it is with that intent that we are wanting to have separate ADR centers where you have a place available where such processes can be taken, taken up for the solutions to take place. We are here in the world. if we have what we are looking for, make sure we answer the application that we have on the right hand, So, we can do it and get the work and we can't do it